टोक्यो उलम्पिक में गोल्ड मेडल जीद कर नीरत चोप्रा ने इतिहास रच दिया जिसके बाद गोल्डन बॉई ने एक इंटर्व्यू में खुलासा किया था कि उलम्पिक फाइनल में उनके पहले थ्रो से पहले पाकिस्तान की असलीट अर्शिद नदीम उनका जैवलिन लेकर घूम रहे थे नीरत ने उनके अपना जैवलिन लिया और फिर अपना थ्रो किया ये माम्ला यही नहीं थमा इसके बाद सोशल मीडिया पर लोग पाकिस्तानी जैवलिन थ्रोवर अर्शिद नदीम को बुरी तरह से ट्रोल करने लगे तो ऐसे मैं अब गोल्डन बॉयर नीरत चोप्रा का उठे कॉंट्रोवर्शी पर बयान सामने आया है सभी को नमस्कार सबसे पहले तो सभी का धन्यवाद करता हूं कि आप लोगों ने इतना स्पोर्ट किया इतनी दुआए दी इतना प्यार दिया और काफी अच्छा लग रहा है और साथ में मैं पताना चाहूंगा कि एक अभी मुद्दा उट रहा है कि जो एक इंट्रिवे में मैंने का कि जो जो जैवलिन है पहले थ्रो करने से पहले मैंने आरसद नजीम जो पाकिस्तानी जैवलिन थ्रोवर उसे जैवलिन ली तो बिल्कुल ऐसा है उसमें कोई गलत नहीं है कि वह जैवलिन लेकर प्रिपेर कर रहा था अपनी थ्रोव के लिए और मैंने अपनी थ्रोव के लिए उसको मांगा तो यह इतनी बड़ी बात नहीं है और मुझे काफी दुख है कि जो इस बात को मेरा सारा लेके एक इतना जो बड़ा है इसको मुद्दा बना रही है तो मैं आप सभी से यही विंती करता हूं कि आइसा ना करें स्पोर्ट सभी को मिलके चलना सिखाता है और हम सभी जैवलिन फ्रोर आपस में प्यार शे रहते हैं सभी आपस में अच्छी बात करते हैं तो कोई भी ऐसी बात ना कह जिससे हमको तेस्ट पहुंचे, थैंक्यू बता दे टोक्यो उलम्पिक्स में जेवलिन थो के फाइनल में 87.58 दूर भाला फेक कर नीरत चोपरा ने भारत को एटलेटिक्स में पहला गोल्ड दिलाया था निउस टेस नीरत चेडिक्स में हो भाला के खाइनल